हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही गजब की न्यूज़ से रिलेटेड, एक BREAKING NEWS से रिलेटेड। हालाँकि अगर देखा जाए तो ये न्यूज़ हम लोगों को इससे पहले भी बहुत बार ऐसे देखने को मिली थी, सुनने को मिली थी, बट वापस इस बार ऐसी न्यूज़ आ रही है जिसके ऊपर यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि बाज़ार का मूड भी बदल सकता है। यस, ये न्यूज़ है डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली बाज़ार को हिट कर सकती है। एंड क्या बाज़ार वहाँ पे वापस गिरेगा या नहीं, इसके ऊपर सबसे बड़ा अभी सवाल खड़ा हो जाएगा, क्योंकि इस तरीके की न्यूज़ अभी हम लोग को देखने को और सुनने को मिल रही है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ऑब्वियसली इस चीज़ मेरी नहीं है, ये न्यूज़ मेरी नहीं है। यहाँ पे जो माध्यम से ये न्यूज़ सामने आ जाती है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता के अपडेट रखने की कोशिश कर लेता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। न्यूज़ क्या है पूरी देख लेते हैं, इसका इंपैक्ट मार्केट के ऊपर कैसे रहेगा वो भी यहाँ पे प्रेडिक्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, SMKC चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक डेली बेसिस के ऊपर आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहेंगे। उसी के साथ साथ अगर मैं बात करूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, एक वीडियो यहाँ पे मैंने अपलोड किया है कि एक ऐसा SHARE है जो कि लिटरली पागल हो चुका है, गजब के रिटर्न दे रहा है, कोई तो उस लोगों को रोकना चाहिए। ये इतना गजब का यहाँ पे वो SHARE भागते ही जा रहे हैं। आज भी अपर सर्किट देखने को मिला एंड फंडामेंटली स्ट्रांग भी है, ऐसा कोई आलतू फालतू पेनी स्टॉक नहीं है, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न मिल रहा है। तो इस स्टॉक से रिलेटेड डिटेल वीडियो मैंने बनाया, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आप लोगों को दे रहा हूँ, आप लोग वहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, अभी हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड इस टॉपिक को हम लोग आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। अगर मैं बात करूँ टॉपिक क्या है तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि जो पूरी दुनिया में अगर आप किसी भी कंट्री के सिटीज़न हो, चाहे आप इंडिया में हो सिटीज़न हो, ऑस्ट्रेलिया के सिटीज़न हो, अमेरिका के सिटीज़न हो, ब्राज़ील के सिटीज़न हो, किसी भी कंट्री के सिटीज़न हो, तो सबके लिए फ़िलहाल तो एक ही न्यूज़ इंपॉर्टेंट है एंड वो है कोरोना वायरस। यस दोस्तों, कोरोना वायरस से रिलेटेड दो ही न्यूज़ राहत देती है। सबसे पहले कि केसेस कम हो चुके हैं, ये एक राहत देती है, बट वो टेम्पररी सोर्स के लिए। अगर लॉन्ग टर्म के लिए अगर राहत चाहिए तो यस, वैक्सीन से रिलेटेड न्यूज़ सामने आनी चाहिए एंड वही न्यूज़ वापस एक बार सामने आ चुकी है। और इस वक्त की जो न्यूज़ कोई छोटी मोटी न्यूज़ नहीं है, बहुत बड़ी न्यूज़ है एंड इसलिए मैंने आप लोगों को कहा कि शायद से बाजार का रुख भी यहाँ पे पलट सकता है, शायद इसलिए यूज़ किया क्योंकि इससे पहले भी हम लोगों ने ऐसी सारी चीज़ें देख ली थी। तो फिलहाल की जो न्यूज़ है उसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे नज़र डाल लेते हैं। अगर हम लोग देखते हैं रशिया, यस दोस्तों, रशिया ये पहली कंट्री यहाँ पे बन चुकी है जिसने सक्सेसफुली कंप्लीट किया है human trial also corona virus से रिलेटेड। आप सभी लोगों को पता है सभी लोग यहाँ पे कंट्रीज वैक्सीन बना रहे हैं, बट इसी से रिलेटेड जो ह्यूमन ट्रायल है उसमें वो आइदर पीछे रह चुके हैं। बट रशिया की बात करें तो उन्होंने ह्यूमन ट्रायल भी यहाँ पे सक्सेसफुली अचीव कर लिया। आप लोग देख सकते हैं कोरोना वायरस से रिलेटेड जो उसकी वैक्सीन है उसका अपडेट कि रशिया की जो सेचेनोव यूनिवर्सिटी है उन्होंने क्लेम किया कि उन्होंने सारे ट्रायल्स यहाँ पे कंप्लीट किया और यही न्यूज़ हम लोग को आज भी रोल होते हुए देखने को मिल रही है। कोरोना की पहली वैक्सीन रूस में बनी, मॉस्को की यूनिवर्सिटी सारे ट्रायल पूरे करने में सबसे आगे यहाँ पे सफल हो चुकी है।
तो रूस से रिलेटेड, रशिया से रिलेटेड ये न्यूज़ सामने आ रही है। और एक न्यूज़ आप लोग देख सकते हैं, कोरोना वैक्सीन पर रूस ने मारी बाजी, सेचेनोव विद्यालय मतलब यूनिवर्सिटी ने इससे रिलेटेड जो रिक्वायरमेंट थी वो यहाँ पे फाइंड कर लिया। और अभी आप नीचे भी ऐसे न्यूज़ यहाँ पे देख सकते हैं, क्या रूस ने यहाँ पे सबसे पहले वैक्सीन बना लिए, क्वेश्चन मार्क ज़रूर आएगा क्योंकि यस बहुत सारे इससे पहले भी हम लोगों ने ऐसी न्यूज़ यहाँ पे सुन ली थी। तो कुछ लोग चैनल आप लोग देख सकते हैं, रूस ने दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन यहाँ बना लिए और वो सफलतापूर्वक यहाँ पे बना लिए, ह्यूमन ट्रायल्स भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। सो इस न्यूज़ को हम लोग डिटेल में जानेंगे, बट उससे पहले अगर हम लोग बाजार का रुख देख लेते हैं कि जो अमेरिकन बाजार का जो फ्यूचर्स है वो आज हम लोग को अच्छा भागते हुए देखने को मिला। अभी भी अगर आप लोग देखोगे तो 192 से 200 पॉइंट तक वो हम लोग को भागते हुए देखने को मिल रहा है। अमेरिकन फ्यूचर्स में जब रैली आ जाती है तो थोड़ा सा हम लोग कह सकते हैं कि अमेरिकन बाजार का जो डो जोन्स है उसमें भी तेज़ी आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आज के दिन इंडियन मार्केट नॉर्मली हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला था। बाकी के मार्केट भी अगर आप देखोगे स्पेसिफिकली यूरोपियन मार्केट्स, तो हम लोगों को अच्छा खासा यहाँ पे तेज़ी देखने को मिली है, एक सवा एक परसेंट की यहाँ पे तेज़ी देखने को मिली है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं इस न्यूज़ का जितना जितना आगे वो जितनी गहरी हम लोगों को देखने को मिलने वाली है, सुनने को मिलने वाली है, उतनी ही हम लोगों को ये जो सारी बातें हैं वो और भी पॉजिटिवली होते हुए देखने को मिलने वाली है। सो दोस्तों इसी न्यूज़ को हम लोग थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं, यहाँ पे पढ़ लेते हैं तो आप लोगों को भी अपडेट हो जाओगे। रशिया की जो सेचेनोव यूनिवर्सिटी है, आई होप मैं प्रोनाउंस प्रॉपर कर लूँ, बट कोई बात नहीं। जो यूनिवर्सिटी है उन्होंने सक्सेसफुली कंप्लीट किया, और क्या कंप्लीट किया, ह्यूमन ट्रायल। यस दोस्तों, ह्यूमन ट्रायल का जो राउंड है उन्होंने सक्सेसफुली कंप्लीट किया है एंड दुनिया की पहली यहाँ पे ऐसी कंट्री बन चुकी है जिन्होंने कोरोना वायरस से रिलेटेड जो वैक्सीन है उसको जो ह्यूमन ट्रायल ही सबसे बड़ा सक्सेसफुल जो ट्रायल जो एक स्टेज होता है उसको उन्होंने यहाँ पे मुकाम हासिल कर लिया। ऐसे रिपोर्ट के द्वारा न्यूज़ सामने आ रही है, इसलिए मैंने आप लोगों को कहा कि इसके ऊपर भरोसा रखना है नहीं, ये हम लोग और भी देखेंगे जिस तरीके के न्यूज़ यहाँ पे और भी फर्दर सामने आ जाते हैं। थोड़ा सा हम लोग और आगे यहाँ पे इसके बारे में जान लेते हैं। इस वैक्सीन की अगर हम लोग बात करें तो जो रशिया की हेल्थ मिनिस्ट्री है उन्होंने ऑलरेडी इसको सैंक्शन किया था और वो भी सिक्सटीन जून को सैंक्शन किया था। मतलब रफली अगर आप लोग पकड़ लो तो एक महीना पहले तब से ये ट्रायल यहाँ पे शुरू हुआ था। एंड इसके लिए दो ग्रुप्स बनाए गए थे, आप लोग देख सकते हैं। फर्स्ट ग्रुप जहाँ पे 18 वॉलंटरीज यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिली थी एंड उसी के साथ साथ सेकंड ग्रुप भी यहाँ पे बनाया गया था जहाँ पे 20 वॉलंटियर्स हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिला था। तो उसी से रिलेटेड उन्होंने यहाँ पे आगे की चीज़ें यहाँ पे की थी। अगर हम लोग इस वॉलंटियर्स की बात करें तो ऑब्वियसली उन्होंने डेलिबरेटली ये सारी चीज़ें करके वो खुद सामने आए थे। जो 18 वॉलंटियर्स थी जो उनको 18 जून को ही यहाँ पे वैक्सीन दी गई थी और जो 20 वॉलंटियर का जो सेकंड ग्रुप था उनको 23 जून को यहाँ पे वैक्सीन यहाँ पे दे दी गई थी। और इसका जो रिजल्ट है अभी यहाँ पे सामने आ चुका है और उसका आउटपुट ही आप लोगों को यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा। अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट आप लोग देख सकते हैं ये रिपोर्ट्स के द्वारा जो न्यूज़ सामने आ रही है, जो फर्स्ट ग्रुप हम लोगों को देखने को मिला था, जो वॉलंटियर्स का फर्स्ट ग्रुप था, उनको यहाँ पे फिफ्टीन जुलाई को डिस्चार्ज मिलने वाला है। सभी के सभी यहाँ पे बिल्कुल ठीक है, जैसे कि कोविड नाइन्टीन से पहले एक बॉडी रहती है कंप्लीटली वैसे स्वस्थ बॉडी यहाँ पे दिखने को मिली है। एंड सेकेंड ग्रुप की अगर हम लोग बात करें जिनको ट्वेंटी थर्ड जून को वैक्सीन दी गई थी, वो भी ट्वेंटी जुलाई को यहाँ पे कम्प्लीटली डिस्चार्ज होने वाले हैं। सो इसी से रिलेटेड हम लोग कह सकते हैं ये हंड्रेड परसेंट उनका ह्यूमन ट्रायल है वो सक्सेसफुल हो चुका है। एंड इसी के बदौलत रूस ने यहाँ पे दावा किया है कि उन्होंने बनाई हुई जो वैक्सीन है वो कोरोना वायरस से यहाँ पे लड़ सकती है। अभी इसको कितना सीरियसली लेना चाहिए ये तो हेल्थ से रिलेटेड जो डिपार्टमेंट रहते हैं ग्लोबली, जो इंटरनेशनली भी कोई ना कोई बॉडी रहेगी, इसी से रिलेटेड यहाँ पे सारी बातें सामने आएगी। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का भी कुछ ना कुछ कमेंट्री सामने आएगा, उसके बाद ही हम लोग इसके ऊपर जो न्यूज़ सामने आ रहे उसके ऊपर भरोसा रखना है नहीं, ये हम लोग इसके ऊपर देख लेंगे। जो नेक्स्ट पैराग्राफ है उसमें उन्होंने बताया कि कैसे उन्होंने वो ट्रायल यहाँ पे लिया है। जो वॉलंटियर्स सामने आए थे उन्होंने खुद को जानबूझ के आप लोग देख सकते हैं इन्फेक्शन करवाया गया था, क्योंकि ट्रायल सामने आना चाहिए, जो एक्सपेरिमेंट है उसको सफलता यहाँ पे मिलनी चाहिए, इसीलिए वो सामने आ चुके थे। एंड जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने ये भी बता दिया कि जो मेथड है वो कोई नई मेथड नहीं है, बिल्कुल कॉमन मेथड है, जो कि अगर हम लोग एक नॉर्मल वैक्सीन जो डेवलप करने के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि कोई भी सीजनल फ्लू जो नॉर्मल बुखार आता है उसके लिए टाइफाइड हो सकता है, मलेरिया हो सकता है या फिर कॉलरा हो सकता है, उसके लिए जो वैक्सीन यहाँ पे डेवलप करने का जो मेथड रहता है वही मेथड यहाँ पे कोरोना वैक्सीन फाइंड करने से ही यहाँ पे डेवलप कर लिया है। और कोई भी नया मेथड ऐसा नहीं है जो कि किसी को पता ही नहीं होगा, ऐसा कोई भी बात यहाँ पे फिलहाल तो नहीं है। सो दोस्तों आप सभी लोगों को ये भी पता है कि रशिया ने तो यहाँ पे फिलहाल क्लेम कर लिया कि ह्यूमन ट्रायल भी उनका सक्सेसफुली हो चुका है। ऐसे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ भी है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी भी है, अमेरिका की बायोटेक कंपनी मॉडर्ना, ये भी उन्होंने भी कंसिडर किया था कि वो जुलाई के एंड में यहाँ पे वैक्सीन से रिलेटेड जो फाइनल ट्रायल उनका भी बाकी है वो भी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। और ये तीन यूनिवर्सिटी है हम लोगों को बहुत ही मतलब बोलते हैं ना बहुत ही आगे यहाँ पे वैक्सीन डेवलपमेंट से रिलेटेड सक्सेसफुल हो सकती है, इससे रिलेटेड भी दावा यहाँ पे किया जा चुका है। उसी के साथ साथ फाइजर कंपनी आप सभी लोगों को बताया ये भी बहुत कुछ हद तक उन्होंने यहाँ पे वैक्सीन से रिलेटेड बहुत कुछ चीज़ें फाइंड की गई थी और वो भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो सक्सेस मिलने वाला है वैक्सीन से रिलेटेड उसमें ये भी कंपनी बहुत ही उसका भी नाम यहाँ पे सामने आ रहा है। सो दोस्तों ओवरऑल आप लोग देख सकते हैं ये न्यूज़ के बाद हम लोग कह सकते हैं कि न्यूज़ तो बहुत ही बढ़िया है, बट जो बोलते हैं ना कि एक मेडिकल टर्म्स में कुछ अप्रूवल्स रहते होंगे पूरे ग्लोबली इसमें भी अप्रूवल, वो देखना हम लोगों को बाकी है कि क्या यहाँ पे इस वैक्सीन को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए परमिशन मिलती है या नहीं। रशिया ने तो दावा ज़रूर किया है कि उनके ह्यूमन ट्रायल्स भी सक्सेसफुल हो चुके हैं, जो कि मैंने आप लोगों को पढ़ के बताया। एक महीने पहले उन्होंने ये ट्रायल स्टार्ट किया था और सारे के सारे जो दोनों के दोनों ग्रुप्स के जो जितने भी वॉलंटियर्स थे वो सारे के सारे अभी बिल्कुल ठीक है, हंड्रेड परसेंट यहाँ पे जो ट्रायल था उनका सक्सेसफुल हो चुका है। सो इस न्यूज़ के बाद हम लोग कह सकते हैं कि बाज़ार ज़रूर इंतज़ार करेगा कि इसके रिलेटेड रशिया क्या इसको जो मेडिसिन रहेगा, वैक्सीन रहेगा, उसको 100% और भी आगे डेवलप कर पाएगा एंड अगर कर भी पाएगा तो उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए वैक्सीन ऑब्वियसली पूरा दुनिया में डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए बहुत समय भी लगेगा, तो वो कितना यहाँ पे लग सकता है। सो ऐसे बहुत सारे और भी सवाल है जिसके जवाब हम लोग को यहाँ पे मिलना बाकी है, बट ओवरऑल हम लोग ज़रूर कह सकते हैं ये BREAKING NEWS हम लोग को ज़रूर देखने को मिली है, सुनने को भी मिली है एंड कल भी हम लोगों ने इसी टाइप का न्यूज़ यहाँ पे देख लिया था और सुन भी लिया था। और ऐसे और भी जो यूनिवर्सिटीज़ है जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिए, तीन यूनिवर्सिटीज़ जो कि बहुत ही क्लोज है कि कोरोना वायरस से रिलेटेड, वो भी जो आखिरी स्टेज रहता है सक्सेसफुल होने के लिए जुलाई के एंड मंथ में उनका भी हम लोगों को देखने को मिलने वाला है कि क्या वो यहाँ पे सक्सेसफुल होते हैं भी या नहीं। सो फाइनली हम लोगों को ऐसी सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है जिसके बदौलत बाजार का मूड थोड़ा क्यों ना हो हम लोगों को सुधरते हुए देखने को ज़रूर मिला है। सो आई होप आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, तो उनको भी इन चीज़ों का थोड़ा सा अंदाज़ा आ जाएगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting on next video, तब तक के लिए बाय बाय।